इकर लगिन जलवायू रहक चाहिए सुस्क और समसितोचन उसनकटिबंध्य जलवायू भी इकर ले बेस है वार्सिक वर्सा रहक चाहिए 800-1500 मिली मीटर एक बरिस में इक बर्सा कर पानी 800-1500 मिली मीटर मिलग चाहिए इप पानी कर जमाओं के नी सहक पारिल सेले पानी के निस्केक का सुईधो रहक चाही इकर लगिन अईद का तापमान 40 से 450 सेंटीग्रेट और नियुन्दम तापमान 50 सेंटीग्रेट रहक चाही बलूई दो मट माटी इकर ले बेस है इकरुनत प्रभेद, सम्ध शितोष्न और गुजरात आठ है बिहिन दर एक हेक्टर लगिन लगबग 40 हजार पोधा कर जोरत रहल बिहिन लगायकर बेरा, इके लगायकर बेस बेरा है जून और जुलाई लगायकर दूरी, दर से दर और पोधा से पोधा कर दूरी 50 सेंटीमेटर रहले बेस रही माइंद और उर्वरक केसन प्रयोक करेक है गोबर कर सडल माइंद के 10 से 12 टन दे देख चाही खेत में इकर अलावे नेत्रिजन 50, स्फूर 50 और पोटास 30 किलो ग्राम दे देख चाही नेत्रिजन कर आधा भाग के रूपिक बेरा और बाचल नेत्रिजन कर 6 महिना बादे उपरी वेशन कर रूपे परयोक केरदवें पटाय केसन है गरमकला में इके हालोक हालोक पटाय देख चाही तोड़ेक और कोड़ेक पोधा लगायकर एक बरिसकर बादे तीन महिना में सोब पोधा मन के तीन चैर पतेई तोड़के बाकी सोब पतेई कर कटाय केरलेक चाही इकर प्रयोग कौन-कौन बेमारी में करेक है इकर प्रयोग चर्म रोग, उदर्शूल, रक्त शोध, जनी मन कर रोग कर उपचार, मोडी बथेक, फोड़ा और घाव, सूजन और गांट मन में या की मोच आयक में इकर प्रयोग होईल इकर अलावे भित्रे भित्रे कर चोट, आइख कर रोग, रक्त परिभ्रमन, प्लीहा, प्लीहा व्रिधी, सर्वांगिक, सक्ती, बावसीर, छवा मन खोकी और कफ में इकर प्रयोग बेसोईल इकर अलावे गठिया और जोड़कर दरद जदी, तवचा या की सरीर में जदी कुनों घाव होई जाय चाहे जैल जाय तो इकर उपचार बढ़िया होईल सुन्दरई प्रशाधन लगिन इकर विशेश प्रयोग करल जायल और खायक व्यंजनों में इकर प्रयोग बेसोईल